जैमा दुर्गा, नवरात्री में सूर्य उदय के समय यह काम जरूर कर लेना, हर बिगड़ा हुआ कार बन जाएगा, माता लक्ष्मी का मिलेगा, असीम आशीरवाद, सभी दुख दर्द नश्ट हो जाएंगे और मिलेगा, माता दुर्गा का असीम आशीरवाद होगी, हर मनो कामना इच्छा पूरी इस नवरात्री में कर लेना, बस यह छोटा सा काम, जैमाम अंबे जैमा, लक्ष्मी है माता रानी, आप अपनी कृपा हमेशा ही अपने हर एक भक्त के ऊपर बनाए रखें, और इस वीडियो को लाइक करने वाले व्यक्ति के ऊपर हमेशा ही अपनी क क्रिपा बनाए रखना, नमस्कार माताएं एवं पहलू स्वागत है, जैमान दुर्गा मित्रों, नवरात्री के पावन दिन हम आशा करते हैं कि मान दुर्गा इस बार आपके घर के अंदर प्रवेश जरूर करें, और साथ ही साथ आपके ऊपर मान दुर्गा धेर सारी क्र क्रिपा बनाए रखें, आप जैसा सोच वैसा आपका काम हो और मा दुर्गा के आपके घर के ऊपर आपके जीवन के ऊपर बने रहो, आज हम आपको एक विशेश जानकारी दे रहे हैं कि बस आप नवरात्री के दौरान सुबह सुबह ही कर ले, यह काम आपके घर के भंडा भर देती है मा, लक्ष्मी, आपके घर के अंदर कभी भी नहीं होती है, किसी भी प्रकार की कोई समस्या, नवरात्री को आपके पूरे नौ दिन मिल जाते हैं, दिव्या भक्ती करने के देवी देवताओं का आशीरवाद प्राप्त करने के लिए, तो आपको रोज सुबह इन कामों को नौ दिनों के अंदर जरूर करना चाहिए दोस्तों, निश्चित तोर पर मा दुरगा की आपके जीवन के अंदर इतनी कृपा होगी कि देखते ही देखते आपका जीवन से दरिद रथ चली जाएगी और अच्छा सौभाग्य प्राप्त होता है, उन उपायों और निश्चित तोर मा की आपको कौन से उपाय करने चाहिए दोस्तों, नवरात्री का दोरान पिता का दिन होता है, अच्छा पवित्रता का दिन होता है, माताएं, बहनों, सच्ची हृड़य से वीडियो को लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, जिससे की माता दुर्गा की कृपा आप पर एवं आपके पूरे परिवार पर हमेशा ही बनी रहे। जैमा दुर्गा तो इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए कि नवरात्री की जो भी सुबह होती है आपको ब्रह्म मुहूर्थ के अंदर ही उठ जाना चाहिए। नवरात्री को देर तक आपको नहीं सोना चाहिए क्योंकि साक्षात्मा दुर्गा सुबह धर्ती भ्रमन के लिए निकलती है और जिस घर के अंदर एक्टिव एनरजी होती है वहाँ पर अपने आप ही मान दुर्गा प्रवेश कर जाती है और अपने कामों के अंदर लग और नवरात्री के दौरान दोस्तों अगर आप सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं तो उसके अंदर लाल चीज जरूर डालें ताकि मान दुर्गा का आपके संपूर्ण आशीरवाद प्राप्त होगी या पूजा पाठ से जुड़ी किसी भी तरह की कोई लाल एक चिमट जाती है और नवरात्री के दौरान यह उपाय बलवती हो जाता था दुगना प्रभाव आपको देखने को मिलता है शक्ति के दौरान रखें छोटे छोटे उपाय हैं आज हम आपको इस सीरीज के अंदर छोटे छोटे उपाय बताएंगे ऐसा नहीं कि आप कोई सब को आप हम से सफाई करना और अपने द्वारा की सफाई करना और नवरात्री की सुभे सुभे अपने घर के द्वार खोल कर रखना बस आप मात्र इतना कर लें समझ लीजिए कि मां दुर्गा आपके घर के अंदर प्रवेश कर लेगी और मां दुर्गा की कृपा से आपके जीवन क अंदर कभी भी धन की कमी नहीं होगी। इसका कारण यह होता है दोस्तों, ब्रह्म मुहूर्थ के अंदर मा दुर्गा धर्ती ब्रह्मन के लिए निकलती है। इसलिए नवरात्री के दौरान अपने घर की अपने द्वारा की सफाई जरूर रखें। सुबह सुबह के समय ताकि आपके घर के अंदर बीवियों का प्रवेश हो सके। और सकारात्मक देवी देवताओं को वह चीज बहुत ज्यादा आकरशित करती थी। और उसे घर के अंदर अपने आप ही माता लक्ष्मी का वास होने लगता था। तो आप क्या करें कि अपने घर के द्वार पर रंगोली बना दें ताकि क्या पता नौ दिनों के अंदर दीपावली तक को कौन सा आपके घर के अंदर ऐसा सुख सहयोग बनें। कि देवी देवता आपके घर के अंदर प्रवेश कर जाएं और आपको उसका सकारात्मक परिणाम देखने को मिले तो आप रंगोली का निर्माण नवरात्रों के दौरान जरूर कीजिए कि अगर आपके जीवन के अंदर आपको धन की कमी का बहुत ज्यादा सामना करना अपा सकते हैं अगर कोई भी नवरात्री के दौरान यह उपाय करेगा उससे लाब ही लाब प्राप्त होगा माता रानी का आसीन आशीरवाद प्राप्त होगा उसकी हर मनोकामना इच्छा पूरी हो जाएगी पर आप से एक अनुरोध और करना चाहिए कि आप अपनी राश भी है क्या घर के मुख्य द्वार पर आप स्वास्थिक नहीं बना सकते तो आप क्या करें उसके उपर स्वास्थिय का निर्मान कर लें और अपने मुख्य द्वार के अंदर की तरफ या बाहर की तरफ वहां पर उसे पेपर को आपको रख देना चाहिए आपको उतना ही फ उपाय है, कोई स्वास्थिक, अपने अपनी आपके घर की जो नकारात्मक चीज होती है, बुरी शक्तियां होती है, नजर दोश होता है, उसको वहीं पर समाप्त कर देता है, और सकारात्मक शक्तियों को आपके पास अपने आप ही आमंत्रित करता है। अपने आप ही पता नहीं किस रूप के अंदर कोई देवी देवता आपके घर के अंदर आ जाए और आपके पूरे शब्द या आपके द्वारा दी गई और ना उन्हें अगर क्रोधित कर देती है तो वह आपके घर पर दोबारा लोट कर नहीं आते अनुसार कोई साधु बाबा कोई भिखारी आपके घर आ जाए तो आप उसे पहले तो अपने रुपया भी ना दे बस अपने खाने के लिए कुछ चीज नवरात्रों के दौरान अनुदान बहुत अच्छा माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि अगर आपने आने का दान कर तो समझ लीजिए कि आपको सुख प्राप्त हो गया उनके माध्यम से ही आपको सब चीज मिल जाती है तो फिर आपको क्या करने की आवश्यक्ता रहती है इसलिए नवरात्री के दौरान अपने द्वार पर सुबह के समय अगर कोई आता है तो आप उससे कुछ न कुछ दोस्तों आपको जरूरत होती है आपके आसपास सकारात्मक उर्जा बढ़ाने की माध्यम से संबंध होता है हम आपको हमने भी आपको कितनी बार ही बोला है कि तुलसी को दीपक रात्री के समय जलाना चाहिए और तुलसी के आगे रात्री के समय दीपक जलाकर तुलसी मित कि उसमें आप एक शुद्ध घी का दीपक तुलसी के आगे जरूर करें और साथ ही साथ धूप दीप अगर बत्ती भी आपसे संभोग हो तो ज्यादा से ज्यादा आप करें क्योंकि दोस्तों नवरात्रों के दौरान तुलसी माता को सुबह और शाम के समय वैसे भी आगे कार कार्तिक महीने के अंदर जितनी ज्यादा तुलसी की पूजा की जाए उतना ही ज्यादा आपको प्रभाव देखने को मिलता है क्योंकि दोस्तों कार्तिक का महीना तुलसी माता को समर्पित महीना होता है और अगर आप इन दिनों के दौरान तुलसी को सुबह और शाम घी का दीपक करते हैं, आप उसके अंदर एक इलाइची डाल सकते हैं, ताकि उसकी सकारात्मक आपके घर के पूरी तरफ आवरण बना लेती है। इतना प्रभावशाली और यह छोटा सा उपाय है। बस आपको करना कुछ नहीं है, ना आपकी कुछ ज्यादा लागत आने वाली है। पूरी अभी तक आपने इस वीडियो को अपनी हर एक माता बहन के चरण किया हो, तो जरूर कर दीजिए। और हर एक ग्रुप में भी उसे वीडियो को जरूर शेयर करें। ताकि हर एक सुहागन को यह ज्यान वर्धक जानकारी उन तक पहुँच सके और वह लाब ही लाब उठा सके। कि नवरात्रों के दौरान रोज सुबह आप से जितना ज्यादा हो सके ऐसा नहीं कि आप हजारों रुपए खर्च करें। आप दस रुपए भी खर्च कर सकते हैं। हजारों रुपए भी कर सकते हैं। अपने समर्थ के अनुसार जितना ज्यादा हो सके नवरात्र के पूर आप ही बिना पूजा पाठ कीजिए। आपको मान दुर्गा का फल प्राप्त हो जाएगा। से उन दोनों के मध्य गठ बंधन करें, अब वहाँ बैठकर लाल चंदन की माला से मंत्र का जाप 108 बार करें। मंत्र हे गौरी शंकर आरधांगी यथा त्वम शंकर प्रिया तथा मा कुरु कल्याणी कांत कांता सुदुर लभाम। इसके बाद तीन महीने तक रोज इसी मंत्र का जाप शिव मंदिर में अथवा अपने घर के पूजा कक्ष में माम पारवती के सामने 108 बार करें। घर पर भी आपको 55 पूजा करनी है। शारदीय नवरात्र के चमतकारिक 11 उपाय, धन, नौकरी, स्वास्थ्य, प्रमोशन आदी मनोकामनाएं होंगी। पूरी धन, नौकरी, स्वास्थ्य, संतान, विवाह, प्रमोशन आदी कई मनोकामनाएं इन 9 दिनों में किये गए उपायों से प्राप्त हो सकती है। 9 दिनों तक चलने वाले नवरात्र पर्व में माता के विभिन स्वरूपों की पूजा की जाती है। और उन्हें प्रसन करने के लिए विभिन साधनाएं भी की जाती हैं। नवरात्र में मन्चाही सफलता के लिए विशेश उपाय भी किये जाते हैं। वहीं तंत्र शास्त्र के अनुसार नवरात्र में किये गए उपाय जल्दी ही शुभ फल प्रदान कर सकते हैं। धन, नौकरी, स्वास्थ्य, संतान, विवाह, प्रमोशन, आधिकई मनो कामनाएं इन नौ दिनों में किये गए उपायों से प्राप्त हो सकती है। पंडित गणेश शर्मा के अनुसार उपाय इस प्रकार हैं, मन पसंद वर के लिए उपाय, पंचमी, श्राध्ध, आज, अविवाहित पूर्वजों के लिए किया जाता है तरपन और पिंडदान, नवरात् चार, चंदन, पुष्प, धूप, दीप, एवं नैवेद्य से उनका पूजन करें। अब मौली, पूजा में उपयोग किया जाने वाला लाल धागा से उन दोनों के मध्य गठ बंधन करें। अब वहां बैठकर लाल चंदन की माला से मंत्र का जाप 108 बार करें मंत्र, हे ग पूजा कक्ष में मां पार्वती के सामने 108 बार करें। घर पर भी आपको पंचोब चार पूजा करनी है शीग्र विवाह के लिए उपाए नवरात्री में शिव पार्वती का एक चित्र अपने पूजा स्थल में रखें और उनकी पूजा अर्चना करने के पश्चात मंत्र का तीन पांच या दस माला जाप करें। जाप के बाद भगवान शिव से विवाह में आ रही बाधाओं को दूर करने की प्रार्थना करें। उठकर पूजा के समय इस चौपाई को 21 बार पढ़ें। यदि संभव हो तो अपने जीवन साथी से भी इस चौपाई का जाप करने के लिए कहें। पक के सामने लाल चावल, चावल को रंग लें की एक धेरी बनाए। फिर उस पर एक श्रियंत्र रखकर उसका कुंकुम, फूल, धूप तथा दीप से पूजन करें। उसके बाद एक प्लेट पर स्वस्थिक बनाकर उसे अपने सामने रखकर उसका पूजन करें। श्रियं के लिए उपाए नवरात्री के समय जो भी सोंवार आए उस दिन सुबह किसी शिव मंदिर में जाएं वहां शिवलिंग पर दूध, दही, घी, शहद और शक्कर चढ़ाते हुए उसे अच्छी तरह से साफ करें फिर शुद्ध जल चढ़ाएं और पूरे मंदिर में जाडू लगाकर उसे साफ करें अब भगवान शिव की चंदन, पुष्प एवं धूप, दीप आदी से पूजा अर्चना करें राद दस बजे बाद अगनि प्रज्वलित कर उनम, शिवाय मंत्र का उच्चारण करते हुए घी से एक सो आठ आहुती दें अब 40 दिनों तक नित्य इ अंगल गुरु और शुक्र के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदी करने के बाद सफेद रंग का सूती आसन बिछाकर पूर्वदिशा की ओर मुख करके उस पर बैठ जाएं। अब अपने सामने पीला कपड़ा बिछाकर उस पर एक 108 दानों वाली स्वटिक की माला रख जाएगी। जब भी किसी इंटर्व्यू में जाएं तो इस माला को पहन कर जाएं। ये उपाय करने से इंटर्व्यू में सफलता की संभावना बढ़ सकती है। महा लक्षमयय नम। मंत्र जाप के ये हैं नियम। मंत्र का जप स्वटिक माला से ही करें। मंत्रों चार के साथ एक एक चावल इस शंख में डालें। इस बात का ध्यान रखें कि चावल तूटे हुए ना हो इस प्रयोग लगातार नौ दिनों तक करें। इस प्रकार की बरकत बढ़ सकती है। माता जगदंबिका को आम अथवा गन्य के रस से स्नान करवाया जाए, तो लक्ष्मी और सरस्वती ऐसे भक्त का घर छोड़ कर कभी नहीं जाती। वहां नित्य ही संपत्ति और विद्या का वास रहता है वेद पाठ के साथ। यदि करपूर, अग्र सुगंधित वनस्पती, केसर, कस्तूरी व कमल के जल से देवी को स्नान करवाया जाए, तो सभी प्रकार के पापों का नाश हो जाता है, तथा साधक को थोड़े प्रयासों से ही सफलता मिलती है। द्राक्षा, दाख के रस से, यदि माता जगदंबिका को स्नान करवाया जा तो भक्तों पर देवी की कृपा बनी रहती है। इसी प्रकार यदि देवी को दूध से स्नान करवाया जाए, तो व्यक्ति सभी प्रकार की सुख सम्रिध्य का स्वामी बनता है।